आज हम पढ़ेंगे आचार्य भामह के अनुसार काव्य प्रयोजन क्या है। भामह अपने रचना काव्यालंकार में लिखते हैं, धर्मार्थ काम मोक्षेषु वैचक्षणम कलासु च, कला को साथ में जोड़ दिया है, वैचक्षणता। करोति कीर्ति प्रीति च साधु काव्य निबंधनम। और साधु काव्य को कह करके वो किस चीज की तरफ इशारा कर रहे हैं? साधु काव्य का मतलब क्या होता है? श्रेष्ठ काव्य, उत्तम काव्य का निर्माण वो कब कर सकता है? जब उसके भीतर अच्छी प्रतिभा हो, लेकिन उसके पीछे कुछ प्रयोजन होते हैं। उत्तम काव्य की रचना करने के पीछे कुछ प्रयोजन होते हैं। हाँ, निर्मल काव्य, बिल्कुल। ये काव्यालंकार की, काव्यालंकार में दी गई काव्य प्रयोजनों की परिभाषा है। भामह के अनुसार धर्मार्थ काम मोक्षेषु, धर्म अर्थ काम मोक्ष जो कि चार आधार स्तंभ है भारतीय जीवन के, चार पुरुषार्थ है। इन चार पुरुषार्थों और कलाओं में विचक्षणता, विचक्षणता का मतलब है एक्सपर्टनेस, बहुत ज्यादा निपुणता, अद्भुत स्तर की निपुणता जिस पर कोई अचानक से विश्वास भी ना करे, इस प्रकार की निपुणता पाने के साथ साथ कीर्ति और लोकप्रियता की प्राप्ति के लिए साधु यानी कि श्रेष्ठ काव्य रचना कवि द्वारा की जाती है। ऐसे काव्य की रचना होती है जो चित्त को पवित्र कर दे, जो चित्त को निर्मल कर दे, जो बुद्धि को पवित्र कर दे, जो हमारे हृदय में जो भी मनोविकार छिपे हुए हैं, अच्छे बुरे, उनको अच्छा बना दे, उनका शुद्धिकरण कर दे, मन का रंजन कर दे। इस प्रकार के काव्य की गति वो करता है। क्यों करता है? धर्म की, अर्थ की, काम की, मोक्ष की और कला में निपुणता प्राप्त करने की, कीर्ति प्राप्त करने की, लोकप्रियता प्राप्त करने की जब उसके अंदर इच्छा जागृत होती है तब वो श्रेष्ठ काव्य रचना करता है। ये सारे के सारे उसके लिए प्रयोजन है। चारों पुरुषार्थों की प्राप्ति के बाद ध्यान रखने वाली बात यह है, इन चार पुरुषार्थों से निवृत्त होने के बाद, चारों पुरुषार्थों में ध्यान रखना, ये मोक्ष वाला पुरुषार्थ जो है ये तो अंतिम पुरुषार्थ है जीवन का, इसकी तरफ वो बढ़ता है।
इसका मतलब कि मोक्ष प्राप्त करने के बाद काव्य रचना की जाए, ऐसा नहीं है। काव्य रचना इसलिए भी की जाती है क्योंकि उसे मोक्ष प्राप्त करना है। चारों पुरुषार्थों की प्राप्ति के बाद जब वो मोक्ष की तरफ गमन करने लगता है तो दूसरी सांसारिक जिम्मेदारियों के निर्वाह को उसी में समाहित कर दिया जाता है। जितनी भी तमाम तरीके की जिम्मेदारियां होती है हमारी सांसारिक रूप से, परिवार का पालन पोषण करना, अच्छी जीवन शैली यापन करना, श्रेष्ठ sahitya पढ़ना, अच्छे अच्छे काम करना, धर्म के काम करना, पैसा कमाना, संतान की उत्पत्ति करना, ये सारे के सारे क्या है? हमारी जिम्मेदारियां, सांसारिक जिम्मेदारियां, ये पुरुषार्थ है हमारे अलग अलग। इन पुरुषार्थों को करने के पश्चात कभी जब दूसरी चिंताओं से मुक्त हो जाता है, सांसारिक चिंताओं से मुक्त हो जाता है, दूसरे कर्तव्यों से मुक्त हो जाता है, जब उसके भीतर कोई व्यक्तिगत रूप से न किसी के प्रति न किसी के लिए कोई राग द्वेष नहीं रहता है, वो मुक्त अवस्था में होता है, ऐसी स्थिति में वो श्रेष्ठ काव्य रचना का निर्माण करता है, जिसको आचार्य भामह निर्मल काव्य कहते हैं, साधु काव्य कहते हैं। और इसके पीछे सारे कारण क्या है? निर्मल काव्य क्यों करता है? पुरुषार्थों की प्राप्ति कर करने के लिए, है ना। प्राप्ति वो पहले कर चुका है, लेकिन उसको चौथे पुरुषार्थ की तरफ बढ़ना है, मोक्ष प्राप्ति की तरफ बढ़ना है। धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष को करने के बाद में, इन चीजों से रहित हो जाने के बाद में वो चौथे पुरुषार्थ की तरफ जब बढ़ता है तो सांसारिक क्रियाकलापों से वो मुक्त हो जाता है। संसार की जितनी भी जिम्मेदारियां होती है वो उनसे मुक्त हो जाता है। अगर अगर वो धर्म, अर्थ, काम तक सीमित रहेगा पहले, तो वो श्रेष्ठ और निर्मल काव्य रचना नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि उसके मन में तमाम तरीके के राग द्वेष मौजूद रहेंगे, तमाम तरीके की चिंताएं उसके दिलो दिमाग में हावी रहेगी, और ऐसे में वो श्रेष्ठ काव्य रचना नहीं कर सकता है। वो आधी अधूरी टूटी फूटी काव्य रचना करेगा, और टूटी फूटी काव्य रचना कभी भी श्रेष्ठ कर नहीं होती। वो कीर्ति और लोकप्रियता प्रदान करने वाली, वो आपके पुरुषार्थों की प्राप्ति करने वाली रचना नहीं हो सकती। भामह के अनुसार धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, धर्म, अर्थ और काम से जब मुक्ति मिल जाती है तो व्यक्ति मोक्ष की तरफ चौथे पुरुषार्थ को प्राप्त करने के लिए आगे बढ़ता है। ऐसी स्थितियों में वो क्या करता है? श्रेष्ठ काव्य रचना करता है, ताकि उसको कीर्ति प्राप्त हो, ताकि उसको लोकप्रियता प्राप्त हो। अर्थ की प्राप्ति वो पहले कर चुका है, धर्म की प्राप्ति वो पहले कर चुका है, जो चीजें उसे निभानी थी उनको वो निभा चुका है। अब वो सांसारिक राग द्वेष से मुक्त हो गया है, और सांसारिक राग द्वेष से मुक्त हो जाने के बाद वो श्रेष्ठ काव्य रचना करता है ताकि उसका चौथा पुरुषार्थ पूर्ण हो सके, ताकि वो मोक्ष की प्राप्ति कर सके। साथ ही साथ उसको कॉम्प्लीमेंट्री चीजों के रूप में कीर्ति और लोकप्रियता प्राप्त हो।
ताकि उसके द्वारा जो कुछ भी रचा गया है वो साधु काव्य की श्रेणी में आए, वो निर्मल काव्य की श्रेणी में आए। निर्मल काव्य का अर्थ क्या है? जिस काव्य में किसी प्रकार के दोष की व्याप्ति ना हो, किसी प्रकार के दोष की व्याप्ति, हर स्तर का दोष जो है उससे मुक्त साहित्य निर्मल काव्य है, जो चित्त को पवित्र कर दे, जो आपकी बुद्धि को मांझ दे, जो आपके मन का रंजन कर दे, वो साहित्य निर्मल साहित्य है, वो साहित्य निर्मल काव्य है। करेक्ट? श्रेष्ठ काव्य रचना से सारे अभिष्ट पदार्थों की प्राप्ति हो सकती है, ऐसा भामह मानते हैं। क्यों? क्यों मानते हैं ऐसा भामह? कि अगर अच्छा काव्य, अच्छी काव्य रचना कर दी, अगर निर्मल काव्य की निबंधना कर दी तो उसे सब कुछ प्राप्त हो जाएगा। क्यों? इस बात से साबित।
सर क्योंकि
हम्म
सर पूछ रहे हैं बता रहे हैं सर।
हम्म मैं पूछ रहा हूँ।
हाँ सर सर ऐसा इसलिए क्योंकि सर अगर काव्य बहुत प्रसिद्ध होगा तो सर उससे अर्थ की भी प्राप्त होगी, पैसे की प्राप्त होगी, जिससे सर अपनी इच्छाओं के अनुसार जो चीज़ है सर कर सकते हैं।
हाँ, ये जो बात ऊपर लिखी है ना पहली पंक्ति में, धर्मार्थ काम मोक्षेषु वैचक्ष्यम वैचक्षणम कलासु च, वो अपनी कला के द्वारा धर्म, अर्थ और काम मोक्ष को प्राप्त कर चुका होता है। हाँ, मोक्ष को भी वो अप्रत्यक्ष तौर से प्राप्त कर चुका है, तभी तो वो जो है इतना बड़ा कलाकार बनता है। एक श्रेष्ठ रचना, एक निर्मल काव्य रचना करने के कारण उसको मोक्ष प्राप्त हो चुका होता है, लेकिन वो उसका आनंद लेता है उस रचना की प्रक्रिया के द्वारा। जब बुद्धि में ऐसा कोई विचार आता है जो बहुत ज्यादा लोकप्रिय होता है, जो बहुत ज्यादा निर्मल होता है, ऐसी स्थितियों में व्यक्ति मोक्ष की प्राप्ति कर चुका है। मोक्ष है क्या? ज्ञान प्राप्त करना। और अगर एक रचनाकार को रचना करने का आइडिया दिमाग में आ गया, कोई ज्ञान मिल गया, तो वही तो मोक्ष है, वही तो छुटकारा है जीवन से। तो धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, ये चार पुरुषार्थ है भारतीय दर्शन में। अगर इनकी प्राप्ति हो जाती है तो उसके बाद व्यक्ति के लिए कुछ भी प्राप्य नहीं है, वो सब कुछ प्राप्त कर चुका है। और एक श्रेष्ठ काव्य रचना से पहली पंक्ति में भामह क्या कहते हैं कि धर्म, अर्थ और काम, मोक्ष की प्राप्ति होती है, और इन्हीं को प्रयोजन मानते हुए वो एक श्रेष्ठ काव्य रचना करता है। इसलिए ये कहा गया है कि उसको सारे अभिष्ट पदार्थों की प्राप्ति हो सकती है अगर वो श्रेष्ठ काव्य, अगर वो साधु काव्य, अगर वो निर्मल काव्य की रचना कर देता है तो, ऐसा भामह मानते हैं।
मेरे हिसाब से क्लियर है। कोई क्वेश्चन हो इस बारे में तो बताइए। भामह की रचना का नाम जरूर याद रखना। भामह के अनुसार काव्य प्रयोजन क्या है? चार पुरुषार्थों की प्राप्ति करना। और चार पुरुषार्थों की प्राप्ति होती तो स्वयं दुनिया की तमाम चीजें, चाहे वो कीर्ति है, चाहे वो प्रीति है, चाहे वो आपकी लोकप्रियता है, चाहे वो धन की प्राप्ति है, सारी की सारी चीजें जो है वो प्राप्त हो जाती है, क्योंकि चार पुरुषार्थों में ये सारी की सारी चीजें ऑलरेडी मेंशन है। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। आचार्य वामन के अनुसार विस्तृत व्याख्या है काव्य प्रयोजनों की। वामन के अनुसार काव्य के दो प्रयोजन हैं, एक दृश्य, सॉरी एक दृष्ट और एक अदृष्ट। दृष्ट प्रयोजन का संबंध प्रीति से है और अदृष्ट का संबंध कीर्ति से है। कैसे है अभी बताते हैं। प्रीति के द्वारा लौकिक फल की तो कीर्ति के द्वारा अलौकिक फल की प्राप्ति होती है। दो प्रयोजन है, दृष्ट अदृष्ट। दृष्ट प्रयोजन का संबंध प्रीति से है, अदृष्ट का संबंध कीर्ति से है। प्रीति के द्वारा व्यक्ति को क्या प्राप्त होता है? कोई लौकिक फल प्राप्त होता है। और कीर्ति के द्वारा व्यक्ति को क्या प्राप्त होता है? कोई अलौकिक फल प्राप्त होता है। इस बात को वो अपने सूत्र में रखते हुए कहते हैं, काव्य अलंकार सूत्रवृत्ति नाम की आचार्य वामन की पुस्तक है काव्य शास्त्र की। वो कहते हैं काव्यम सत दृष्टादर्श, काव्यम सत दृष्टा अदृष्टार्थ प्रीति कीर्ति हेतुत्वात्, काव्यम सत चारु दृष्ट प्रयोजनम प्रीति हेतुत्वात्। दो प्रकार के काव्य प्रयोजन हैं, दृष्ट और अदृष्ट। यहाँ लिखा है ना दृष्टादर्श, दृष्ट और इसके साथ में आ की मात्रा जुड़ी हुई है, दृष्टादृष्टार्थ, दृष्ट अदृष्ट के अर्थ में काव्य प्रयोजन लिए गए हैं। दृष्ट का संबंध किससे? प्रीति कीर्ति हेतुत्वात्। दृष्ट का संबंध है प्रीति से। पहले वाला, यहाँ पर पहला दृष्ट है, दृष्ट का संबंध पहली चीज से और वो पहली चीज क्या है? प्रीति। क्वेश्चन ऐसा पूछा जा सकता है छोटे मोटा। दूसरा अदृष्ट, अदृष्ट का संबंध किससे है? कीर्ति से। प्रीति लौकिक चीज है और कृति सॉरी कीर्ति क्या है? अलौकिक चीज है।
अदृष्ट प्रयोजनम कीर्ति हेतुत्वात्। अदृष्ट प्रयोजन का हेतु क्या होता है? यहाँ पर हेतु का सीधा सीधा अर्थ क्या है, उसका कारण क्या है, क्यों किया जाता है वो रचना, क्यों की जाती है वो रचना? कीर्ति के लिए। और दृष्ट काव्य का प्रयोजन क्या है? प्रीति। प्रीति के हेतु वो दृष्ट काव्य की रचना, सॉरी, वो दृष्ट प्रयोजनों की रचना करता है, दृष्ट प्रकार का काव्य लिखता है। दोनों के साथ में एक विशेषण जोड़ दिया है चारुता का। ये चारु का मतलब ही क्या है? सुंदर या श्रेष्ठ। दृष्ट अर्थात जो दिखाई दे, जिसे वामन ने प्रीति के साथ जोड़ रखा है, और प्रीति का मतलब है आपका स्वाभाविक प्रेम, स्वाभाविक प्रवृत्तियां। स्वाभाविक प्रेम क्या क्या हो सकते हैं? जैसे धन की प्राप्ति करना, धन के प्रति प्रेम लौकिक है या अलौकिक है? धन की प्राप्ति लौकिक है या अलौकिक है?
लौकिक लौकिक।
लौकिक है।
लौकिक है। यश की प्राप्ति
लौकिक।
लौकिक है। और उस काव्य रचना करने से उसके इष्ट देवता प्राप्त हो जाएंगे, उसके इष्ट देवता आशीर्वाद देंगे, ये क्या है?
अलौकिक है।
अलौकिक।
यानी कि भगवान का आशीर्वाद उसको प्राप्त हो जाएगा। अगर मैं राम के संबंध में काव्य रचना करता हूँ या हनुमान जी के संदर्भ में काव्य रचना करता हूँ तो मुझे हनुमान जी आशीर्वाद देंगे और अपना भक्त स्वीकारेंगे। अलौकिक उद्देश्य है इसके पीछे। प्रीति का मतलब आपके भीतर जो सहज प्रेम होता है, स्वाभाविक प्रवृत्तियां होती है, जैसे अर्थ की प्राप्ति करना या काम की प्राप्ति करना, ये मनुष्य की स्वाभाविक रुचियां हैं, आदतें हैं और इनको प्राप्त करने की इच्छा होती है कि श्रेष्ठ काव्य रचना करके और मैं स्वयंवर में किसी युवती को जीत लूंगा, उससे मेरी शादी हो जाएगी, और इसी को प्राप्त करने के लिए वो एक श्रेष्ठ काव्य रचना करता है। लेकिन समस्या क्या है? आचार्य वामन कहते हैं कि स्वाभाविक रुचियों की प्राप्ति करने के लिए मनुष्य अपनी स्वाभाविक प्रवृत्तियों को शांत करने के लिए, स्वाभाविक प्रेम को, लौकिक चीजों को प्राप्त करने के लिए कई बार वो नैतिक, अनैतिक, मर्यादित, अमर्यादित, अनुचित, उचित किसी भी प्रकार का रास्ता चुन लेता है।
ऐसा होता ना? जैसे तुलसीदास के एक मित्र थे और उनको कुछ पैसा चाहिए था, तो उन्होंने तुलसीदास जी से कहा कि राजा ने कहा है कि अगर इस प्रकार की कोई रचना करके लाता है तो मैं उसको बदले में इतना पैसा दूंगा। तो तुलसीदास जी उस मित्र के लिए वो रचना करते हैं। यहाँ पर उस तुलसीदास जी के मित्र जो थे उनका प्रयोजन क्या है? अर्थ की प्राप्ति करना। मतलब उनका प्रयोजन दृष्ट प्रयोजन है आचार्य वामन के अनुसार। और उन्होंने रास्ता कैसा चुना? अमर्यादित रास्ता चुना, अनुचित रास्ता चुना। उन्होंने खुद काव्य रचना नहीं की, बल्कि अपने मित्र की सहायता से काव्य रचना करवाई। तो आचार्य वामन कहते हैं कि जो दृष्ट काव्य दृष्ट प्रयोजन होते हैं, उन दृष्ट प्रयोजनों में व्यक्ति जो है उचित अनुचित मार्ग अपना सकता है, मर्यादित अमर्यादित, बताया हुआ न बताया हुआ, रोका हुआ न रोका हुआ रास्ता अपना सकता है। येन केन प्रकरण उसको प्राप्त करना उसका प्रयोजन हो सकता है। जैसे पैसा प्राप्त करना ना, या फिर सुंदर स्त्री को प्राप्त करना। इस प्रकार के प्रयोजन जब काव्य के होते हैं तो उसके लिए आदमी जी जान लगा देता है, साम दाम दंड भेद सब कुछ प्रयोग कर लेता है। और ये कैस ये किस प्रकार के प्रयोजन होते हैं? दृष्ट प्रयोजन होते हैं, क्योंकि इसके प्रति व्यक्ति के मन में प्रीति होती है, उन चीजों को प्राप्त करने की चाहत होती है, और चाहत मनुष्य की स्वाभाविक प्रवृत्ति है। किसी भी चीज के प्रति किसी भी समय जागृत हो सकती है। बेड पे सोया हुआ है और बीमार है बहुत, ऐसी स्थिति में वो अगर खिड़की से देखता है कि एक बहुत सुंदर सी कार जा रही है, तो उसके मन में उस कार के प्रति प्रीति जागृत हो सकती है, क्योंकि वो सहज प्रवृत्ति वो इंसान के भीतर हर समय मौजूद रहती है। और इसका निवारण कब है? जब वो अपने आप को उस स्तर तक ले जाता है, उस उस सहज प्रवृत्तियों पर वो विजय प्राप्त कर लेता है, अपनी स्वाभाविक प्रवृत्तियों को जीत लेता है, तब जाकर के उसके मन में जो है प्रीति की बात या सहज प्रेम की बात शांत होती है। फिर उसका प्रेम विशिष्ट प्रेम होता है, और जब विशिष्ट प्रेम होता है तो फिर वो अलौकिक शक्तियों की तरफ बढ़ने लगता है। पहला काव्य प्रयोजन वामन के अनुसार समझ में आया होगा, दृष्ट काव्य है, सॉरी दृष्ट प्रयोजन है। दृष्ट प्रयोजन का संबंध प्रीति से है। प्रीति का अर्थ क्या होता है? चाहना।
ये चाहना कैसी है? जो मनुष्य की स्वाभाविक प्रवृत्ति है, का सहज प्रेम है, किसी चीज के प्रति जागृत हो सकता है, कोई छोटी सी चीज के प्रति भी जागृत हो सकता है। एक एक सुंदर सा पेन किसी के जेब में देख लिया, उसके प्रति चाह पैदा हो गई, व्यक्ति उचित अनुचित किसी भी प्रकार के रास्ते को अपना सकता है। वो जानने की कोशिश करता है कि ये पेन किसको मिलता है। जैसे थ्री इडियट में आपने देखा होगा ना, एक उस प्रोफेसर के पास एक कोई पेन होता है और उसको पे, उस पेन को प्राप्त करने की चाहत उस लड़के में पैदा होती है, टॉप करता है और उसको वो पेन देता भी है बाद में। तो छोटी सी चीज के प्रति भी चाहत पैदा हो सकती है और उसके लिए वो किसी प्रकार का सृजन कर सकता है, किसी प्रकार की रचना कर सकता है। और ज्यादातर ये अर्थ और काम के संदर्भ में होती है और इसके लिए वो उचित अनुचित किसी भी प्रकार का रास्ता अपना सकता है, इसलिए इसको प्रथम श्रेणी में रखा है, दृष्ट प्रयोजनों में प्रीति को रखा है। क्लियर? नेक्स्ट, इसके साथ में चारु विशेषण क्यों जोड़ा है? चारु विशेषण के द्वारा समाज और परंपराओं द्वारा जो मान्यता प्राप्त मार्ग है, उस मार्ग के रूप में काव्य की रचना का विधान किया गया है। समाज का जो उचित तरीका है, वो तरीका पहले मौजूद होता है उसके सामने, लेकिन कई बार उनको प्राप्त करने के लिए वो अनुचित मार्ग अपना लेता है, और जब अनुचित मार्ग अपना लेता है तब उसका sahitya, तब उसकी उसके द्वारा जो रचना की जाती है, उस रचना का विधान जब लोगों के सामने आता है तो क्या उस कवि के प्रति लोगों के मन में जो छवि अभी तक थी वो छवि बरकरार रहती है या गिर जाती है?
गिर जाती है।
करेक्ट। तो उसके यश में कमी हुई कि वृद्धि हुई?
कमी
कमी हुई। उस व्यक्ति के प्रति जो लोगों के मन में अभी तक श्रद्धा थी, अभी तक जो उस व्यक्ति के प्रति, उस रचनाकार के प्रति जो विचार थे, उन विचारों में एक प्रकार का दोष आ जाता है। इसलिए वामन क्या कहते हैं कि ये चारु विशेषण होना चाहिए। चारु विशेषण का मतलब sahitya में वो सुंदरता मौजूद होनी चाहिए, वो सिद्धांत, वो बातें, वो मान्यता प्राप्त परंपराएं निहित होनी चाहिए, जिसके कारण किसी व्यक्ति या किसी रचनाकार के द्वारा जो कुछ भी सृजन किया गया है उसमें बाद में यश हानि ना हो।
मैं मान लीजिए अभी किसी और की कोई रचना जो है वो खरीद लेता हूँ कुछ पैसों में और उसको अपने नाम से प्रकाशित कर देता हूँ और उसके बाद वो बहुत फ़ेमस हो जाती है, मुझे टीवी वाले इंटरव्यू के लिए बुलाते हैं। मेरी यश, मेरा यश तो फैल गया, मेरी प्रसिद्धि तो हो गई कि फलाने आदमी ने इतनी अच्छी रचना लिखी है, बहुत तगड़ी रचना है और आज उसका इंटरव्यू आने वाला है। सारे लोग मुझे देखना चाहेंगे, सारे लोग मेरी बात को सुनना चाहेंगे। अब इंटरव्यू चल रहा है, इसी बीच वो जो है साक्षात्कार लेने वाला व्यक्ति है, वो मुझसे ऐसे टेढ़े मेढ़े क्वेश्चन करता है जो उसकी रचना प्रक्रिया के ऊपर आधारित है। क्या मैं बता पाऊँगा? नहीं बता पाऊँगा। कारण कि मैंने वो किताब खुद नहीं लिखी है, बल्कि किसी और तरीके से, उचित अनुचित जो भी तरीका था उस तरीके से वो प्राप्त की है। किसी को डरा धमका कर भी कर सकता हूँ, किसी को पैसे देकर भी ऐसा कर, करवा सकता हूँ, कोई भी तरीका अपना करके करवा सकता हूँ। जब मैं डरा धमका कर या कोई और अनुचित तरीके से करता हूं तो इसका मतलब है वो साहित्य या वो रचना जो है चारुता की परिभाषा को छोड़ देती है, त्याग देती है, चारुता के विशेषण को अपने से पृथक कर देती है। जो समाज के द्वारा मान्यता और परंपरा निर्धारित की गई है कि किसी को डरा धमका कर किसी दूसरे व्यक्ति की रचना को अपनी रचना कहकर बतलाना गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए। ये परंपरा और ये तरीका, ये मान्यता समाज के द्वारा दिया गया एक अच्छा श्रेष्ठ मार्ग है, चारु सुंदर मार्ग है। चारु का मतलब ही सुंदर होता है, जिसको मैंने त्याग दिया। अब वो इंटरव्यूअर कुछ भी पूछता है और मैं उसका जवाब नहीं दे पाता हूँ तो वो कहता है क्या मतलब इसका, ये रचना आपने की है या किसी और ने की है? मैं हड़बड़ा जाता हूँ। फिर सच्चाई सामने आती है कि ये रचना मेरी नहीं है या मैंने नहीं की है, फलाने व्यक्ति ने की। उस समय मेरी क्या दशा होगी, उस समय मेरे यश और मेरी उस प्रसिद्धि का क्या होगा? लोग थूकेंगे, जितनी प्रसिद्धि हुई थी उतना ही ज्यादा मेरा मजाक बनाया जाएगा। करेक्ट। तो चारु विशेषण इसलिए वामन जोड़ते हैं कि वो साहित्य समाज में परंपराओं से युक्त हो, भले ही उसमें निजी भावनाएं हो, भले ही उसमें खुद की यश की प्राप्ति करना हो, भले ही कुछ भी अपनी काम भावना को शांत करने की बात हो, या ऐसी कोई भी सहज प्रवृत्ति हो जिसको वो प्राप्त करना चाहे, लेकिन उसके लिए रास्ता कोई सा भी चुन सकता है, लेकिन एक व्यक्ति को वो रास्ता चुनना चाहिए जो मान्यता प्राप्त है, जो परंपराओं से जुड़ा हुआ है। समाज ने जो नियम कानून कायदे निर्धारित किए, उन कानून कायदों को आधार बना करके वो चीज प्राप्त की गई हो, वो रचना परंपरागत तरीके से हो, मान्यता प्राप्त तरीके से हो।
क्लियर? अगर ऐसा होता है तो वो दृष्ट प्रयोजन है। अगर उस रचना का रचनाकार मैं ही हूं और मैं किसी चीज की प्राप्ति के लिए, मान लीजिए धन प्राप्ति के लिए वो रचना करता हूं, तो इसमें कोई गलत बात नहीं है। मैं रचना धन प्राप्ति के लिए कर सकता हूं, ऐसे बहुत सारे लोगों ने की है। धन के साथ आपका यश भी जुड़ जाता है, आपके, आपका सम्मान भी जुड़ जाता है, आपकी प्रसिद्धि भी जुड़ जाती है, आपकी कलाएं भी जुड़ जाती है, बाकी सारी चीजें जो है सेकेंडरी चीज पर ऐड होती जाती है। केवल रचना द्वारा ही नहीं, उसके पाठ और गान के द्वारा भी प्रीति की प्राप्ति होती है। बिल्कुल। और कुछ लोग क्या करते हैं, जैसे मान लीजिए आपने मनोज मुंतशिर को यूट्यूब पे कविताओं का पाठ करते हुए सुना होगा, और भी कई लोग हैं जो कविताओं का पाठ करते हैं, वो दिनकर जी की रचनाओं को बड़ी अच्छे तरीके से प्रस्तुत करते हैं। या उदाहरण के लिए आप अगर कोई कहानी को अच्छे से बोल पाते हैं, वाचन कर पाते हैं, तो प्रेमचंद की कोई कहानी ले ली, मान लीजिए कजाकी ली, और कजाकी का वाचन इतने सुंदर तरीके से किया कि वो रातों रात आपका वीडियो जो है मिलियन बिलियन व्यूज में कन्वर्ट हो गया। अब बताइए यश की वृद्धि किसकी हो रही है अभी, आपकी की या प्रेमचंद की? रचनाकार तो प्रेमचंद है, नहीं, रचनाकार तो प्रेमचंद है।
हाँ।
इस समय यश की वृद्धि किसकी हो रही है?
हमारी सर जो बोलेगा सर, जो वाचन कर रहा है।
करेक्ट। तो वामन कहते हैं कि ऐसा भी होता है कई बार, किसी कविता का पाठ या किसी कविता का गायन करके भी प्रीति की प्राप्ति होती है, यश धन मिलता है उससे। बहुत सारे लोग हैं जो दूसरे कवियों की रचनाएं पढ़ करके भी पैसा कमाते हैं, धन की प्राप्ति कर रहे हैं, वो उनका प्रयोजन है, हो सकता है। लेकिन क्या इसमें चारू, इसमें देखिए दो तरीके हैं। एक वो तरीका जिसमें क्रेडिट ना किया जाए, हाँ बिल्कुल, कारण लोग रचनाएं किया करते थे, भाट लोग उन्हें पढ़ा करते थे, इस ऐसा उनका सिस्टम रह, रहा करता था। वो लोग आ जा नहीं सकते थे हर दरबार में, एक जगह एक ही समय में एक ही जगह पर उपस्थित रह सकते थे। तो वो लोग रचनाएं लिख करके भाटों को दिया करते थे। भाट लोग या जो विरदावली गाने वाले लोग थे वो लोग अलग अलग जगह पे जाके रचनाएं गाया करते थे। प्रीति किसकी होती थी? आज आप देखेंगे बहुत सारी रचनाएं जो है भाटों के नाम से प्रकाशित हैं। ये कहा जाता है कि फलानी रचना के रचनाकार ये भाट है, जबकि हकीकत क्या है, उसके रचनाकार कोई चारण रहे होंगे, वो वा, वो सिर्फ उसका वाचन या पाठ करते थे, लोक में वो प्रचलित हो गई उसके नाम से। तो ऐसा भी होता है, उसकी, उस रचनाकार की प्रीति का आधार, उस रचनाकार की कीर्ति का आधार कौन बन गई? वो रचना बन गई, जबकि वो उसने लिखी नहीं है तब भी बन गई।
तो केवल रचना द्वारा ही नहीं, पाठ और गान के द्वारा भी प्रीति की प्राप्ति होती है। फिल्मी गाने ले लीजिए, लिखता कौन है? लिखा तो है साहिर लुधियानवी ने, गाया किसी फलाने आर्टिस्ट ने है। आप किसको जानते हैं? साहिर लुधियानवी को जानते हैं या मोहम्मद रफ़ी को जानते हैं? मैक्सिमम लोग मोहम्मद रफ़ी को ही जानते हैं। गाने के बोल लिखे हैं मनोज मुंतशिर ने, लेकिन उसको गाया है अरिजीत सिंह ने। तो आप किसको जानेंगे? मनोज मुंतशिर को जानते हैं या अरिजीत सिंह को जानते हैं? अरिजीत सिंह को जानेंगे। लेकिन यहां पर चारुता का मतलब क्या हो गया? आप उसको क्रेडिट दें। जैसे मान लीजिए मैं दिनकर जी की कोई कविता का पाठ करता हूं और उसको उसका वीडियो यूट्यूब पे डाल देता हूं, बहुत प्रसिद्ध हो जाता है, बहुत फेमस हो जाता है। अगर मैं उसमें ये कहता हूं कि ये मेरी लिखी हुई कविता है, तो इसका मतलब क्या हो गया? मैंने चारुता को वहां से गायब कर दिया है। जिस चारुता की बात आचार्य वामन करते हैं काव्य प्रयोजन के लिए, उसको मैं खा गया हूं और उस पर गलत ठप्पा लगा रहा हूं ये रचना मेरी है। ये अनुचित तरीका है। उचित तरीका क्या है? उसमें चारुता कब आती है? जब मैं परंपरागत या मान्यता प्राप्त तरीकों से उसको, उस रचना के विधान में अपना पक्ष रखता हूं कि हाँ, ये रचना तो दिनकर जी की है, लेकिन इसका वाचन मैंने किया या गायन मैंने किया। रचना तो फलाने कवि की है, लेकिन इसका वाचन गायन मेरे द्वारा किया गया है। ये चारुता है। आप उचित अनुचित चीजों को क्लियर करें। अगर करते हैं तो उस काव्य में चारुता है, वो काव्य जो है आपकी दृष्ट प्रयोजनों को पूर्ति करवाता है। अदरवाइज क्या होगा? मान लीजिए मैं दिनकर जी की कोई रचना को अपने नाम से यूट्यूब पे प्रकाशित करता हूं और कहता हूं कि मेरी रचना है। चलो, शुरुआत के पचास हजार लोगों को पता ही नहीं चला कि ये किसकी रचना है, या उनका इंटरेस्ट ही नहीं, या उन, उन्होंने कभी ये रचना सुनी नहीं। मान लीजिए पचास हजार के बाद कोई रच, कोई व्यक्ति आता है, वो उस वीडियो को देखता है और देखते ही नीचे कमेंट करता है कि अरे बेवकूफ, ये तो दिनकर जी की रचना है, तुम अपने नाम से इसको क्यों बेच रहे हो? अब अब स्थिति क्या बनेगी? मैं ट्रोल हो जाऊंगा, लोग मेरे खिलाफ बोलने लग जाएंगे। सिंपल सी बात है, क्योंकि मैंने वहां पर क्या किया, मैंने वहां पर परंपरागत जो मान्यताएं थी, जो चारुता होती है काव्य में, काव्य प्रयोजन में चारुता जैसी चीज वामन के अनुसार इंट्रोड्यूस की गई थी, उसका मैंने हनन किया, उसको मैं जो है खत्म कर देता हूँ। इस वजह से मेरी खिलाफत हो रही है, मेरे यश में और सम्मान में जो वृद्धि हुई थी वो अचानक से विपरीत हो जाती है।
क्लियर? जैसे सूत, मागध, बंदी जनों के द्वारा, ये बंदीजन मागध और सूत लोग कौन है? ये भाट चारण इत्यादि लोग जो कविता पाठ किया करते थे घूम फिर कर, द्वारा श्रेष्ठ काव्य का गायन करने पर उन्हें अर्थ की उपलब्धि होती थी। लेकिन वो बताते थे बाकायदा कि ये किसकी रचना है। ऐसा नहीं कि उनको लिखा किसी ने, नाम अपना छाप दिया और आगे जमा कर दिया, ऐसा नहीं करते थे वो। वो बाकायदा बताते थे कि ये किस कवि की रचना है, किस दरबारी कवि की रचना है, उनका आश्रयदाता कौन है, सब कुछ पूरा विधान के साथ बताते थे। और ये जो है दृष्ट प्रयोजन है आपका अर्थ प्राप्ति का, जो चारुता लिए हुए है। अगर आप नहीं बताते, नाम अपना लगा देते, तो वहां पर चारुता भंग होती। मनुष्य की मूल प्रवृत्ति के रूप में काम भावना का परिष्कार भी श्रेष्ठ काव्य को पढ़ने या सुनने से होता है। काम भावनाएं शांत होती है अगर वो श्रेष्ठ काव्य रचना पढ़ता है तो। उसके भीतर जितनी भी अवांछनीय भोग लालसाएं होती है, वो भोग लालसाएं शांत होती है, उनका शमन होता है। इससे अच्छा sahitya पढ़ने से। तो ये भी क्या होते हैं, प्रयोजन होते हैं। मैं दूसरे लोगों की भी काम भावनाओं को शांत करूंगा और मेरी जो अवांछनीय भोग लालसाएं हैं उनको भी मैं एक ऐसा काव्य लिख करके शांत करूंगा, उनका शमन करूंगा। ये भी व्यक्ति का प्रयोजन हो सकता है। ऐसे ही कीर्ति को चारुत्व के साथ जोड़ने का भी विशेष अर्थ है। दूसरा, पहला दृष्ट प्रयोजन, दूसरा अदृष्ट प्रयोजन। दृष्ट प्रयोजन में प्रीति को जोड़ा है, सहज प्रेम को जोड़ा है, किसी भी चीज के प्रति आपकी चाहना, लगाव, उस, उसको जोड़ा, वो प्रीति कहलाती। उसके साथ चारुता जोड़ने का अर्थ क्या है कि वो प्रॉपर नाम दे ये रचना किसकी है। अगर वो नहीं देता है तो इसका मतलब क्या है, वो समाज के द्वारा जो परंपराएं और मान्यताएं थी उन मान्यताओं और परंपराओं को भंग करता है, और ऐसा करने से उसके यश और उसके सम्मान में वृद्धि नहीं होती है, बल्कि वो पतित माना जाता है। कीर्ति को चारुत्व के साथ जोड़ने का भी एक विशेष अर्थ है। कीर्ति हासिल करने के प्रमुख उपाय है धर्म और मोक्ष। कोई व्यक्ति धर्म के कार्य करता है और धर्म के कार्य करते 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 मोक्ष को प्राप्त हो जाता है, उसका नाम सैकड़ों हजारों वर्षों तक लिया जाता है, ये उसकी कीर्ति है। क्योंकि धर्म का कार्य करने से उसको यश की प्राप्ति होती है, लेकिन केवल यश के लिए किए जाने वाले धर्म का अनुष्ठान क्या करता है, उसके भीतर घमंड को जन्म देता है, पाखंड को जन्म देता है। इसलिए धर्म का भी कैसा रूप, श्रेष्ठ रूप, जिसमें घमंड ना हो, जिसमें दर्प ना हो, जिसमें पाखंड ना हो।
इस प्रकार का धर्म का रूप और इस प्रकार का धर्म के मार्ग पर जब व्यक्ति चलता है तो उसको मोक्ष प्राप्त होता है। और मोक्ष का अर्थ क्या हो गया? किसी भी चीज का वास्तविक ज्ञान प्राप्त हो जाना, मोक्ष प्राप्त हो जाना है। जीवन की सच्चाई का पता चल जाना कि जीवन क्या है, क्षण भंगुर है, कैसे हैं, मेरे जीवन के संदर्भ में ये बात कैसे सटीक और लागू होती है। अगर आपको ये पता चल गया तो इसका मतलब है कि आपको मोक्ष प्राप्त हो गया, ज्ञान की प्राप्ति हो गई है, सच्चाई आप जान गए हैं इस दुनिया की। धर्म और मोक्ष की प्राप्ति जो व्यक्ति कर लेता है वो कीर्ति हासिल कर लेता है। लेकिन धर्म और मोक्ष किससे रहित होने चाहिए? दंभ और पाखंड से। इन दोनों से रहित होने चाहिए। अगर दंभ और पाखंड आ गए आपके धर्म के कार्यों में, भले ही आपका यश कितना ही है, आपके अंदर घमंड आ गया, आप किसी को कुछ नहीं समझते हैं, आप फिर पाखंडी व्यक्ति बन जाते हैं और केवल दिखावा करने के लिए धार्मिक कार्यों का अनुष्ठान करते हैं, तो फिर आपके भीतर जो चारुता है वो नष्ट हो गई है, आपकी चारुता खत्म हो गई है। कीर्ति हासिल करने के लिए व्यक्ति क्या करता है? धर्म और मोक्ष की प्राप्ति करता है। अगर वो धर्म और मोक्ष की प्राप्ति सही तरीके से करता है, उसमें दर्प या घमंड या पाखंड नहीं है, तो इसका मतलब वो चारुता के साथ कीर्ति को प्राप्त कर रहा है। और ये उसके किसी भी कार्य को करने के लिए, ये किसी भी कार्य को करने के लिए उद्देश्य हो सकते हैं, उसके प्रयोजन हो सकते हैं। ऐसे ही किसी भी sahitya की रचना यश प्राप्ति के लिए की जाए और उस यश से अगर रचनाकार के भीतर किसी प्रकार का दंभ या किसी प्रकार का पाखंड ना पैदा हो, क्योंकि रचनाकार रचना करने के दौरान ज्ञान की प्राप्ति करता है, वो वास्तविक ज्ञान होता है उसका, वो क्षणिक ज्ञान नहीं होता, वो जो है नियमित ज्ञान होता है उसका, सार्वकालिक ज्ञान उसकी प्राप्ति होती है उसको। और सार्वकालिक ज्ञान की प्राप्ति होना ही क्या है? मोक्ष प्राप्त करना है। अगर वो बिना दंभ, बिना घमंड, बिना पाखंड के उस रास्ते तक पहुंचता है तो इसका मतलब है उसने चारुता रखी है, इसका मतलब उसने अदृष्ट प्रयोजन रख करके कोई काव्य रचना की है। लेकिन इस रचना के दौरान उसके भीतर घमंड आ जाता है और वो सोचता है कि मेरे जैसा तो कोई कर ही नहीं सकता या मेरे जितना यश कोई प्राप्त नहीं कर सकता है, तब वो चारुता को नष्ट कर देता है और उसका जो अदृष्ट प्रयोजन था वो भी क्या हो जाता है? भंग हो जाता है। किसी व्यक्ति को अगर अपनी रचना पर घमंड आने लगता है, भले वो कितनी ही अच्छी रचना क्यों ना हो, वो घमंड करता है, पाखंड करता है उसके सहारे से, तो धीरे धीरे करके उस व्यक्ति का पतन होने लगता है।
ऐसे में उसका प्रयोजन सिद्ध हुआ कि असिद्ध हुआ? सिंपल सी बात है, उसका प्रयोजन सिद्ध नहीं हुआ। जिस उद्देश्य को लेकर के उसने रचना की थी, कोई काम किया था, वो काम उसका क्या हो गया? भंग हो गया। क्लियर?
हाँ सर।
अब इन चीजों को कंक्लूड कर रहा हूं। आचार्य वामन कहते हैं कि गलत तरीके से, अर्थात बिना चारुता के, अदृष्ट काव्य में, सॉरी दृष्ट काव्य में चारुता का संबंध किससे है? दृष्ट काव्य में। दृष्ट काव्य जो किसकी, जो किसके आधार पर है? प्रीति के आधार पर। प्रीति का मतलब क्या है? सहज प्रेम। और यहां पर चारुता भंग कब होती है? जब आप अनुचित तरीके से किसी रचना की, किसी रचना का विधान करते हैं। कैसे? अनुचित तरीके से। जो अनुचित तरीका क्या है? जो समाज के द्वारा स्वीकृत नहीं है, जो परंपराओं में नहीं है, उस तरीके से अगर आप किसी को डरा धमका करके, किसी को मारपीट करके और कोई साहित्यिक रचना करवाते हैं और उसको अपने नाम से छपवाते हैं और आप यश की प्राप्ति करते हैं, धन की प्राप्ति करते हैं या कुछ भी प्राप्त करते हैं, वो तरीका क्या है? अनुचित है। और वहां पर जो है प्रीति नष्ट होती है, सॉरी वहां पर जो है आपका काव्य की चारुता नष्ट होती है। फिर आपकी कितनी प्रसिद्धि हो वो अचानक से धड़ाम से गिर जाती। दूसरा, जहां अदृष्ट काव्य है, अदृष्ट काव्य का संबंध किससे बताया? कीर्ति से। और किसी व्यक्ति की कीर्ति का संबंध किससे है? अगर उसने यश की प्राप्ति की है, कैसे? धार्मिक कार्य करके, धार्मिक कार्यों से यश की प्राप्ति की है, धर्म के सहारे से यश की प्राप्ति की है और धर्म के साथ साथ मोक्ष की प्राप्ति की है। अदृष्ट काव्य का संबंध दो पुरुषार्थों से है, एक धर्म और एक मोक्ष। और दृष्ट काव्य का संबंध दो पुरुषार्थों से, कौन से? अर्थ और काम। यहां पर चारुता का संबंध क्या है? अदृष्ट काव्य में चारुता का मतलब क्या है? अगर आपके भीतर कोई धर्म से संबंधित काम करते हुए या ज्ञान प्राप्ति करते हुए अगर आपके भीतर घमंड पैदा होता है, अगर आप अपने आप को ही सबसे बड़ा ज्ञानी समझने लगते हैं, तो वहां चारुता नष्ट हो जाती है। और जैसे ही चारुता नष्ट हुई, आपका जो ये अदृष्ट प्रयोजन है वो भी क्या हो जाता है? भंग हो जाता है।
इसलिए एक रचनाकार जो है इन दो प्रयोजनों को चारुता के अनुसार पूरा करने की कोशिश करता है। उसमें चारुता रखते हुए, उसमें सुंदरता रखते हुए, उसमें सुंदरता का समावेश रखते हुए। और ये सुंदरता या चारुता क्या है? समाज द्वारा निर्धारित नियम, कानून, कायदे। इस प्रकार से काम करेगा तभी वो अच्छा व्यक्ति है। अगर वो इस प्रकार की विचारधारा को त्याग देता है तो वो बुरा व्यक्ति है। जैसे कोई अच्छा काम करने वाला व्यक्ति, धार्मिक कार्य करने वाला व्यक्ति घमंडी होता है या पाखंड का सहारा लेता है तो उस व्यक्ति को लोग पूजते नहीं है, कुछ दिनों तक ही पूजते, जब तक कि उसका पर्दाफाश नहीं होता तब तक ही पूजते हैं। जैसे आप आजकल जो पिछले दो एक तीन सालों में आपने बहुत सारे लोगों को देखा ना जो पाखंड करते थे धर्म के नाम पे, उनको पकड़ के जेलों में डाल दिया गया। अब कितने लोग उसके फैन फॉलोवर हैं जो बिल्कुल ही अंधे हैं, बुद्धि से गए हुए हैं, वो लोग जरूर उनके अभी भी फैन फॉलोवर है। हाँ, बहुत सारे लोग हैं ऐसे। लेकिन जिनको समझ है, थोड़ी बहुत जानकारी है, थोड़ी बहुत सांसारिकता पता है, थोड़ी बहुत सामाजिकता पता है, वो व्यक्ति उनका सम्मान नहीं करते क्योंकि उनका यश चकनाचूर हो गया है। क्यों? क्योंकि उनके कार्य के प्रयोजनों में किसी प्रकार की चारुता जो थी वो भंग हो गई है। करेक्ट। वामन क्या कहते हैं कि गलत तरीके से यश पाने के लिए अगर कोई व्यक्ति कवित्व शक्ति का दुरुपयोग करता है तो वो ना करें, इससे सामाजिक व्यवस्था भंग हो जाती है। इससे समाज में जो है एक तरीके का अनुशासन खत्म हो जाता है। फिर व्यक्ति जो है गलत सही काम किसी भी प्रकार का कर लेता है। जैसे जैसे ये जो संतों की परंपरा चलाई है, नकली संतों की परंपरा, अब आप देखेंगे हर गली में एक आश्रम बना हुआ है जहाँ पे संत साहब जो है अच्छा खासा मांस मदिरा सेवन कर रहे हैं, अच्छी खासी चारों तरफ उनके यहाँ पर सुंदरियां विचरण कर रही है और संत बने वो बैठे हैं, सिर्फ भगवे रंग के कपड़े पहन लिए, चढ़ने के लिए अच्छा खासा उनके पास व्हीकल है, लग्जरी, संत बन के बैठे हुए। क्या हुआ है? सामाजिक व्यवस्था भंग हुई है। कोई भी व्यक्ति जिसके पास अब दूसरा रास्ता नहीं है, वो अनैतिक रास्तों को अपनाते हुए क्या कर लेता है? संत बन जाता है, उपदेश देता है, झूठे उपदेश देता है और लोगों को बेवकूफ बनाता है। इस चीज की चिंता वामन को थी, है। गलत तरीके से यश प्राप्ति करने के कारण, सॉरी, अगर कविता के द्वारा गलत तरीके से कोई व्यक्ति यश की प्राप्ति करता है तो सामाजिक संतुलन, सामाजिक व्यवस्था भंग होती है। और सिर्फ कवित्व शक्ति नहीं, कोई भी काम करने से सामाजिक व्यवस्था भंग होती है। ये हम अपनी आंखों से प्रत्यक्ष अभी देख चुके हैं, हमारी आज की पीढ़ी देख चुकी है।
पुरुषार्थ सिद्धि का संबंध ऐषणात्रय की पूर्ति से जुड़ा हुआ है, जिसका संबंध मनुष्य के भीतर तीन मूल इच्छाओं से है। पुरुषार्थों की प्राप्ति व्यक्ति क्यों करता है? इसके पीछे तीन कारण हैं, तीन ऐषणाएं हैं। ऐषणा का मतलब क्या होता है? इच्छा। ऐषणा मतलब इच्छा, लिप्सा, चाह। तीन प्रकार की चाह होती है जो व्यक्ति को पुरुषार्थ सिद्धि की तरफ ले जाती है, इसको ऐषणात्रय बोलते हैं। एक अर्थ शब्द में ऐसा पूछा पूछा जा सकता है, ऐषणात्रय का संबंध किससे? व्यक्ति के भीतर पुरुषार्थ प्राप्ति के लिए जो तीन मूल इच्छाएं हैं वो ऐषणा कहलाती है। क्लियर? कौन कौन सी ये तीन इच्छाएं? एक पुत्र ऐषणा, पुत्र की प्राप्ति की इच्छा होती है उसके भीतर, और इससे कौन से पुरुषार्थ की सिद्धि करता है? काम की। वित्तैषणा, अर्थ की प्राप्ति करता है, और धर्म के द्वारा वो मोक्ष को साधता है, ये उसकी लोकेषणा, मोक्ष की प्राप्ति करना, परमात्मा की प्राप्ति करना, ये इच्छा जो है वो लोकेषणा है। आचार्य वामन के समय लोक भाषा कवि और संस्कृत भाषा के कवियों द्वारा कवित्व शक्ति का दुरुपयोग किया जा रहा था। इस वजह से आचार्य वामन ने चारुता जैसी चीज को अपनी परिभाषा में जोड़ा कि काव्य प्रयोजन जब कोई व्यक्ति अपने मन में धारण करता है, सोचता है कि मुझे किस प्रयोजन को लेकर के काव्य रचना करनी है, तो वो चारुता का विशेष ख्याल रखे, क्योंकि बिना चारुता के क्या होगा? सामाजिक अव्यवस्था होगी, सामाजिक व्यवस्था भंग हो जाएगी। इससे फिर नहीं पता चलेगा कि गधा कौन है और होशियार व्यक्ति कौन है, बुद्धिमान और मूर्ख के बीच कोई अंतर नहीं रहेगा। आपसे पैसे के बल पर कोई व्यक्ति किसी भी प्रकार की रचना खरीद के अपने आप को महान बनवा सकता है, अपने आप को महान साबित कर सकता है, अगर उसके पास पैसा है, अगर उसके पास कुछ और चीजें जो आपको आकर्षित करती है, वो चीज देकर के आपसे काव्य रचना अपने नाम करवा सकता है, उस कवित्व शक्ति का दुरुपयोग कर सकता है, और इससे समाज की व्यवस्था भंग होती है। ये उस समय हो रहा था, इसलिए आचार्य वामन को चारुता जैसी चीज जोड़नी पड़ी। वामन ने एक आचार संहिता और नैतिकता के निर्माण की कोशिश की है काव्य प्रयोजनों को विकसित करने के लिए, और इसमें चारुता को इसी वजह से जोड़ा है ताकि एक आचार संहिता कवियों के मन में रहे, कवियों के विचारों में रहे कि जब भी कोई उद्देश्य निर्धारित किया जाए किसी रचना को करने के पीछे, तो वो चारु शब्द का विशेष ध्यान में रखें कि मुझे अनैतिक तरीका नहीं अपनाना है, मुझे घमंडी नहीं बनना है, मुझे अराजक तत्व नहीं बनना है।
बल्कि सही रास्ते से, उचित रास्ते से व्यवस्था को बनाते हुए सामाजिक मान्यताओं के अनुसार अपनी कवित्व शक्ति का उपयोग करना है, किसी दूसरे की कवित्व शक्ति को अपनी शक्ति बना करके प्रस्तुत नहीं करना है। ये काव्य के वामन के अनुसार प्रयोजन थे। दो प्रयोजन है, दृष्ट अदृष्ट। दृष्ट का संबंध प्रीति से है, सहज प्रेम से है, और इसके लिए उसने दो पुरुषार्थों का इस्तेमाल किया है। और दूसरा जो प्रयोजन है वो अदृष्ट प्रयोजन है, और अदृष्ट प्रयोजन का संबंध कीर्ति से है। कीर्ति का मतलब है यश, जो दीर्घजीवी होता है, यश। जैसे तुलसीदास का, तुलसीदास की कीर्ति संसार भर में, अर्थात उनका नाम संसार भर में आज तक इतने साल बीत गए फिर भी वाल्मीकि का नाम, वाल्मीकि की कीर्ति संसार में फैली हुई है उस रचना के कारण।